नमस्कार बच्चों, आइए हम अब इस वीडियो में अपने दूसरे पद की ओर बढ़ते हैं। पाठ आठ, पद। इसमें हम दूसरे अपने पद की ओर बढ़ेंगे, उसके अर्थ को समझेंगे। उसके पहले आप लोगों को यह पद किसका है इसे पहचानना होगा, तो उसके लिए आप लोगों को इस भजन को देखना होगा। यहाँ पर देखिए, इस भजन को सुनिए और समझिए और बताइए कि ये किसका भजन है।
मोरे बसो मोरे नैनन में नंदलाल बसो मोरे नैनन में।
सुन लिए, किसका भजन था ये? जी हाँ, एकदम सही पहचाने आप लोग, ये मीराबाई जी का भजन है और उन्होंने कृष्ण के लिए गाया है। मीराबाई कृष्ण भक्त शाखा की प्रमुख कवित्री या संत कवि रही हैं। इनका जन्म लगभग चौदह सौ अट्ठानबे ईस्वी में जोधपुर के मेड़ता नामक ग्राम में हुआ। कुड़की में मीराबाई का ननिहाल था। इनके पिता का नाम रत्न सिंह था और माता का नाम वीर कुमारी था। बहुत छोटी थी तभी इनकी माताजी का देहांत हो गया। ये अपने दादा परदादा के सानिध्य में बहुत ज़्यादा समय तक उनका समय बीता, सानिध्य में रही ये। इनके दादाजी रावदा ये बहुत ही धार्मिक और उदात्त प्रवृत्ति के व्यक्ति थे। उनका इनके जीवन पर, इनके स्वभाव पे बहुत अधिक प्रभाव पड़ा। इनका विवाह बच्चों कुंवर भोजराज, जो उदयपुर के महाराणा सांगा के पुत्र थे, उनके साथ हुआ। इनका वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा सुखमय नहीं था। इनका विवाह के कुछ समय बाद ही इनके पति का देहांत हो गया। लोगों ने इन्हें सती करने का प्रयास किया, परंतु ये सती होने के लिए तैयार नहीं हुई। सती का अर्थ होता है बच्चों, पति के चल जो जलती चिता होती है उस पे पत्नी को बिठा देना, आत्मदाह, एक प्रकार से आत्मदाह कर लेना, जलती चिता पे स्वेच्छा से अपने पति की जलती चिता पे स्वेच्छा से बैठ जाना, अपने को सती कर देना। तो इसके लिए ये तैयार नहीं हुई। वे संसार की ओर से विरक्त हो गई थी। साधु संतों की संगति में हरि कीर्तन करते हुए अपना समय बिताने लगी। कुछ समय बाद उन्होंने घर का त्याग कर दिया और तीर्थाटन मतलब तीर्थ स्थानों के लिए निकल पड़ी। बहुत समय तक इन्होंने अपना दिन जो है वृंदावन में बिताया। उसके बाद वो द्वारका चली गई, जहां लगभग कहा जाता है कि 1560 ईस्वी में इन्होंने भगवान श्री कृष्ण की मूर्ति के आगे भजन कीर्तन करते हुए उस मूर्ति में ये समा गईं।
देखिए बच्चों, आगे हम देखते हैं। इन्होंने चार ग्रंथों की रचना की। नरसी का मायरा, गीत गोविंद टीका, राग गोविंद, राग सोरठ के पद। इसके अलावा मीराबाई के गीतों का संकलन मीराबाई के पदावली नामक ग्रंथ में भी किया जाता है या मिलता है। मीरा जी कृष्ण भक्त थी, वो कृष्ण के बहुत बड़ी दीवानी थी। उनके लिए बच्चों की संसार में कृष्ण के अलावा कोई पुरुष है ही नहीं। मीरा की भक्ति में माधुर्य भाव काफ़ी हद तक पाया जाता है। वह अपने इष्ट देव कृष्ण की भावना प्रियतम के रूप में करती हैं। इस तरह वो कृष्ण के रूप की दीवानी थी। कृष्ण मीरा जी बच्चों सगुण धारा की संत रही हैं। सगुण धारा, निर्गुण धारा, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बहुत अच्छी तरह से समझा दिया है। तो ये सगुण धारा की संत हैं। इनके जो गुरु हैं वो रैदास जी हैं, ठीक है। इनके जो गुरु थे वो रैदास जी थे। इस, इनके पद के बारे में भी आप इस पाठ के अंतर्गत पढ़ोगे, जानकारी प्राप्त करोगे। तो हम लोग आते हैं इनके पद की ओर। देखिए, पद मैं दो लाइन गाऊंगी और उसके बाद उसके अर्थ को समझाऊंगी। पद इस प्रकार है, आप लोग पढ़ भी सकते हो, देखिए, और मैं यहाँ पर गाकर सुना रही हूँ। पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। वस्तु अमोलक दी मेरे सतगुरु, वस्तु अमोलक दी मेरे सतगुरु, कृपा करे अपनायो, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। इस तरह से ये पूरा पद आप लोग पढ़ोगे। इसका अर्थ इस प्रकार है कि मीरा जी कहती हैं कि मैंने राम रतन धन जो है, यह अमूल्य वस्तु, यह अमूल्य रत्न मैंने अपने गुरु की कृपा से पा लिया है। मेरे गुरु की कृपा मुझ पर बरसी और मैंने यह अमूल्य धन प्राप्त कर लिया है। और यह जन्म जन्म की जो पूंजी मुझे चाहिए थी, जो मैं पाना चाहती थी, वो मुझे मिल चुकी है। इसके लिए मैंने अपने जन्म की जो पूंजी है या मैंने अपना पूरा जीवन लगा दिया है, इसमें खोआ दिया है, तो भी मुझे इस बात की बहुत खुशी है कि मैंने यह अमूल्य धन पा लिया है। देखिए, जन्म जन्म की पूंजी पाई, जग में सब खोआयो, पायो जी मैंने इस प्रकार से फिर दिया है अगला लाइन देखिए, खर्चे नहीं चोर, देखिए कोई चोर न लेवे दिन दिन बढ़त सवायो। मतलब यह ऐसा धन है कि इसे न कोई चोर चुरा सकता है और न ही कोई इसे घटा सकता है। इसके विपरीत यह दिन पर दिन और बढ़ता ही जाता है। अर्थात राम का नाम लेने से, ईश्वर की आराधना करने से क्या होता है, हमारी भक्ति भाव और ज़्यादा गहरी होती जाती है, हम ईश्वर के और समीप होते जाते हैं। सत की नाव खेवटिया सतगुरु, मेरे सत्य की नाव, मेरे जीवन की नाव खेवटिया मतलब खेने वाले। जो हम लोग नाव में बैठते हैं और जो नाव को देखो आप लोग ऐसे खेते हैं ना, नाविक होते हैं जो, तो मेरे सत की नाव खेवटिया सतगुरु मतलब मेरी जो नाव है, मेरा जो जीवन है, उसके उद्धार करने वाले मेरे सतगुरु हैं और वही मेरे को, मुझे भव सागर से, इस जीवन के भव सागर से तारेंगे, मोक्ष प्राप्त होगी। तो मीरा जो हैं अपने गुरु गिरधर, अरे अपने प्रभु गिरधर कृष्ण भगवान को पाकर बहुत ज़्यादा खुश हैं, उनके गुणगान गा गा कर वो खुश हो रही हैं और अपने गुरु को धन्यवाद दे रही हैं कि आपकी कृपा से मैंने अपने ईश्वर को, अपने प्रभु को पा।